नमस्ते दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज बात करेंगे टू ट्वेल्व डिवीजन के बारे में। सो, दो हज़ार बीस का जो ओलंपिया होने वाला है उसमें हम सभी जानते ही हैं कि फ्लेक्स लुइस जो सेवन टाइम चैंप रह चुके हैं टू ट्वेल्व डिवीजन के, उन्होंने अब शिफ्ट किया है मेंस ओपन bodybuilding के डिवीजन में at the two thousand twenty Olympia. So अब सबसे बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि दो हज़ार बीस के ओलंपिया में टू ट्वेल्व डिवीजन में अब सबसे नया स्टार कौन होगा, कौन नया चेहरा होगा जो इस लेगेसी को कंटिन्यू करेगा, जैसे फ्लेक्स लुइस ने कंटिन्यूअसली सेवन टाइम अपनी लेगेसी मेंटेन रखी थी। सो, एक bodybuilder है जो मुझे लगता है कि यस ये लेगेसी कंटिन्यू रख सकते हैं, और वो bodybuilder है Derek Lunsford. So Derek Lunsford ने कुछ दिनों पहले अपने इंस्टाग्राम के ऊपर कुछ पिक्स अपलोड किए थे जो मैं आपको दिखा दूंगा। ये जो स्क्रीन पर आप पिक्स देख रहे हैं दोस्तों, ये derek lunsford की फोटो है। derek lunsford दो हज़ार अठारह के ओलंपिया में सेकंड आए थे, दो हज़ार उन्नीस के ओलंपिया में भी सेकंड आए थे at the two twelve division. So Flex Lewis के बाद अगर कोई है जो लिटरली इस थ्रोन को एक्सेप्ट करके एक लेगेसी फॉरवर्ड आगे कंटिन्यू कर सकता है तो वो derek lunsford ही है। आप इनकी फिजिक देखिए, क्योंकि इनकी फिजिक फ्लेक्स लुइस के फिजिक फिजिक से काफी मैच खाती है। जिस तरीके से फ्लेक्स लुइस अपनी फिजिक में एक थ्री डी मस्कुलर डायमेंशन लेके आते थे, एक काफी अच्छी मसल डेंसिटी लेके आते थे, उसी तरह की फिजिक derek lunsford लेके आ सकते हैं। दो हज़ार उन्नीस के mr olympia में derek lunsford को काफी क्रिटिसाइज किया गया था क्योंकि वो काफी सॉफ्ट कंडीशन में आ गए थे। काफी लोगों का यह मानना था कि derek lunsford के पास वो कैपेबिलिटी थी और वो काफी वाइड डोर ओपन था derek lunsford के लिए दो हज़ार उन्नीस के ओलंपिया में, और दो हज़ार उन्नीस का ओलंपिया derek lunsford जीत सकते थे, लेकिन उन्होंने ऑन पॉइंट कंडीशनिंग नहीं लाई और उसकी वजह से दो हज़ार उन्नीस का mr olympia derek lunsford नहीं जीत पाए। जो दो हज़ार उन्नीस का ओलंपिया था उसका मैं एक स्कोर कार्ड आपको दिखा देता हूं। ये है दोस्तों दो हज़ार उन्नीस का स्कोर कार्ड। ये आप officially mister Olympia L L C dot com के पेज पे जाके वहां पे देख सकते हो, वहां पे सारे ईयर्स के स्कोर कार्ड की लिस्ट आपको मिल जाएगी। तो ये जो लिस्ट इस वक्त आप देख रहे हैं ये दो हज़ार उन्नीस के टू ट्वेल्व डिवीजन की लिस्ट है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फर्स्ट प्लेस पे आए थे कमाल एलगालग्नी। सो कमाल एलगालग्नी ये लीबिया से बिलोंग करते हैं और लीबियन bodybuilder है। काफी अच्छी बेहतरीन कंडीशनिंग लाए थे, काफी वेल बैलेंस्ड प्रोपोर्शन बॉडी थी इनकी, और उसी की वजह से ये दो हज़ार उन्नीस में टू ट्वेल्व डिवीजन जीत गए थे। लेकिन काफी लोगों ने अपनी जो ओपिनियंस है वो derek lunsford के ऊपर लगा के रखी थी कि शायद derek lunsford दो हज़ार उन्नीस में जीत सकते थे, लेकिन जैसे मैंने कहा कि उनकी कंडीशनिंग ऑन पॉइंट नहीं थी और उसकी वजह से वो दो हज़ार उन्नीस का mr olympia नहीं जीत पाए।
अब अगर दो हज़ार बीस के mr olympia की बात करें दोस्तों, तो दो हज़ार बीस का mr olympia तो हम जानते ही हैं कि काफी स्पेक्टेकुलर ओलंपिया होने वाला है और इसमें derek lunsford शायद ये ओलंपिया जीत सकते हैं टू ट्वेल्व डिवीजन में। derek lunsford की अगर स्पेशली फिजिक की बात की जाए तो ये फोटोज जो इस वक्त आप देख रहे हैं दोस्तों, तो आप देख ही सकते हैं कि derek lunsford अभी से काफी प्रिपेयर्ड है। हालांकि ट्वेल्व वीक्स बाकी है mr olympia को स्टार्ट होने के लिए, लेकिन अभी से derek lunsford काफी अच्छी शेप में लग रहे हैं, काफी अच्छी प्रोपोर्शंस में लग रहे हैं। ऑफकोर्स अब वो फैट अपना ड्रॉप करना शुरू करेंगे और अपने कंडीशनिंग के ऊपर काम करना शुरू करेंगे। derek lunsford की एक खास बात यह भी है दोस्तों कि derek lunsford का मिड सेक्शन काफी अच्छा है। जिस तरीके से फ्लेक्स लुइस अपना मिड सेक्शन कंट्रोल रखा करते थे, उसी तरीके से derek lunsford भी अपना मिड सेक्शन कंट्रोल रखते हैं। एंड ऊपर से चेरी ऑन the cake ये है कि दोस्तों derek lunsford एक वैक्यूम हिट कर सकते हैं। सो अगर आप एक फोटो में आपको दिखा देता हूँ जो उन्होंने उनके इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट की थी, ये फोटो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये I think thanks giving की फोटो होगी या फिर इंडिपेंडेंस डे की फोटो होगी। वहां पे उन्होंने अमेरिकन फ्लैग पीछे लगाया है। लेकिन इस फोटो में आप स्पेशली देख सकते हैं कि उनके मिड सेक्शन को देखिए, उनका मिड सेक्शन कितना अच्छा वैक्यूम पोज होल्ड किया है, प्लस उनके लैट्स में कितनी अच्छी साइज है। सो, जब लैट्स में आपकी साइज होती है और आप मिड सेक्शन को वैक्यूम में ले जाते हैं तो एक एस्थेटिकली वो फिजिक देखने में देखने के लिए काफी प्लीजिंग लगती है। और अगर derek lunsford इस फिजिक को ला सकते हैं दो हज़ार बीस के ओलंपिया में, hands down two twelve division तो आराम से जीत लेंगे derek lunsford. सो दोस्तों ये था वीडियो derek lunsford को लेके, जो मुझे लगता है कि आने वाले कुछ सालों में ऑफकोर्स टू ट्वेल्व division में लेगेसी मेंटेन रखेंगे, क्योंकि ये काफी यंग bodybuilder है। I think almost twenty three twenty four years के ही होंगे ये। और दो हज़ार बीस के टैम्पा प्रो को जीतने के बाद इन्होंने अपना प्रो कार्ड अचीव किया था और वहां से उन्होंने दो हज़ार अठारह से mr olympia में कम्पीट करना शुरू किया है। और स्टार्टिंग से ही टॉप फाइव में प्लेस हुए हैं, टॉप सेकंड प्लेस हुए दो साल से। सो ये काफी अच्छी स्टैटिस्टिक्स है किसी भी bodybuilder के लिए। देखते हैं कि फ्यूचर derek lunsford के लिए क्या लाता है। आ, मेरी माने तो मैं कहूंगा कि Derek Lunsford future two twelve division champ बन सकते हैं। आप लोग क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। derek lunsford को लेके आपकी क्या राय है, क्या सजेशंस है, क्या ओपिनियंस है, मुझे सुनने के लिए काफी मैं उत्सुक हूँ आपके ओपिनियंस क्या होंगे। सो कमेंट सेक्शन खुला है दोस्तों, जाइए वहां पे कमेंट कीजिए आपको क्या लगता है derek lunsford के बारे में, मुझे जरूर बताइए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और उसी के साथ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर देना। अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसी के साथ बेल आइकॉन क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करूंगा तब आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे और आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख सकते हो। एनीवेज दोस्तों, thank you for watching my video, thank you for your time. I am Harshal Mudiraj, peace out.